बले ही पीम मूदी का उत्तर प्रदेश दौरा खत्म हो गया हो लिकिन इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर जो तीखे तीर छोड़े थे उस पर सियासत अभी गर्म है पहले सपा फिर कॉंग्रेस और अबस्पा ने पीम मूदी पर पलटवार किया है मायवती ने बड़ा आरूप लगाते हुए कहा कि देश में जल्द चुनाफ हो सके इसके लिए हिंदो मुसल्मान की राशनीती की जा रही है पीम मूदी हिंदो मुसल्मान की राशनीती कर अपनी सत्ता चमका रहे है देश में वक्त से पहले चुनाव हो इसलिए हिंदू मुसल्मानों का बटवारा करने में लगे हैं वो जन्ता के फायदे के लिए नहीं बलकि अपने लाब के लिए काम कर रहे हैं पीम मोदी पर ये तावर तोड़वार बसपा सुप्रीमू मायवती ने किये हैं दरजल पुर्वांचल दौरे के दौरान पीम मोदी ने कॉंग्रिस को मुसल्मानों की पार्टी बताया था इसी बयान को लेकर राजनीती कर्भ हैं मायवती ने पीम मोदी की धर्म की राजनीती पर हमला बोला है उन्हें ने कहा कि पिछले कुछ दिनों से जस तरह से हिंदो मुसलिम की राजनीती फिर से शुरू हो गई है उससे लग रहा है कि देश में 2019 का जो लोगसभा चुनाव होना है वो हिंदो और मुसल्मान के नाम पर ही होगा मायवती ने पियम मूधी के लगातार यूपी दौरे को लेकर भी निशाना साथा उन्हें ने कहा कि अब जब की लोगसभा का आम चुनाव नजदीक आ गया है तो केंदर और उत्तर प्रदेश में भाजबा सरकार को विभिन योजनाओ के शिला नियास की सूची है इस प्रकार की चुनावी फैसलों को आम जनता चलावे की रूप में ही देखती है डिबलाइफ की रिपोर्ट